जी प्रदीप मिश्रा जी की कथा चल रही है महाराष्ट्र में काशी शिव महापुराण कथा। उसमें गुरुजी ने आज एक विशेष उपाय बताया जो कि जीवन में कहीं ना कहीं आपके रोग मुक्ति के लिए सहायक होगा। और गुरुजी ने खास तौर पर गाय की रोटी का भी एक ऐसा उपाय बताया जो कि भाग्य को प्रबल करता है, दुख दरिद्रता का भी नाश करता है। जिन जिन भक्तों ने आज की व्रत की कथा सुनी है, आज के गुरुजी की श्रेष्ठ कथा का अनुभव किया है, वह श्री शिवाय नमस्तुभ्यम कमेंट्स में ज़रूर से लिखिएगा। आरंभ करते हैं आज की कथा का विशेष उपाय। गुरु जी कहते हैं, आप सभी यह समझते हैं कि गौ माता आपके द्वार पर रोज रोटी खाने आती है, परंतु ऐसा नहीं है। आप गौ माता को रोटी देते हैं तो जितनी देर गौ माता आपके दरवाजे पर खड़ी रहती है ना, उतनी देर जैसे जैसे वह गौ माता सांस लेती है आपके घर के दरवाजे पर आकर, उतनी देर काल आपके घर पर प्रवेश नहीं करता। वह काल के हरण करने के लिए उतने समय आपके दरवाजे पर विद्यमान होने के लिए आती है। तो गौ माता को जब भी आप रोटी खिला रहे हैं ना, तो यह ना सोचे कि मैं गौ माता को यह कोई विशेष कार्य की सिद्धि कर रही हूँ या कुछ विशेष ऐसा कर रही हूँ, परंतु ऐसा नहीं है। गौ माता को आप रोटी खिला रहे हैं तो गौ माता आपके लिए विशेष कुछ कार्य कर रही है। गौ माता में तैतीस कोटि देवी देवताओं का वास माना जाता है, आप सभी जानते होंगे। देवी देवता हो या पितृ हो या गोदान हो या गौ से संबंधित कोई भी वस्तु हो, अपने आप में अमृत की बूंद की तरह मानी जाती है। गुरु जी कहते हैं, घर में कभी भी कोई भी वास्तु दोष चल रहा होता है ना, तो गौ माता की मिट्टी, जो खुर की मिट्टी होती है, अर्थात गौ माता जिस स्थान पर विचरण करती है, देसी गाय पर ही यह बात लागू होती है, तो आप सभी को उस स्थान की मिट्टी ले आनी चाहिए। पिछली कथाओं में बताया गया यह कार्य है। गुरुजी ने तो आज इतनी बात यह बताई कि गौ माता को आप रोटी खिलाते हैं ना, तो वह आपके काल का हरण करती है। और साथ ही गुरुजी यह भी बताते हैं कि गौ माता जो विशेष तौर पर जैसे आप दिन के अनुसार निर्धारित कर सकते हैं ताकि तैंतीस कोटि देवी देवताओं की कृपा आपको प्राप्त हो। जैसे कि गुरुजी कहते हैं, जब भी हर महीने दसवीं पड़े, एकादशी पड़े और द्वादशी पड़े, तो सोमक पितृ का नाम, जिसका गरुड़ पुराण में वर्णित है, पूर्ण रूप से वर्णित है कि सोमक पितृ का नाम लेकर अगर गौ माता को इन तीन तिथियों में जो व्यक्ति जो है गौ माता को रोटी खिला देता है, उसके भाग्य प्रबल हो जाते हैं, उसे संपूर्ण एकादशी का फल मिलता है। सोमक पितृ का स्मरण करते हुए आप सभी भी नियमित रूप से गुरु जी की कथा सुनते हैं, उनके उपाय जानते हैं, समझते हैं, उनकी लिखी द्वारा जो किताबें हैं वह पढ़ते हैं, तो सब बातें आपको ज़रूर से विदित होगी। इतना प्रताप है गौ माता को अमाव यह तिथि में, अर्थात दसवीं, एकादशी और द्वादशी के दिन इस जो है तरह से रोटी खिलाने से का। वही सोमवार के दिन अगर गौ माता को अगर आप रोटी खिलाते हैं, उसमें एक चुटकी आप घी जो है गौ माता का ही लगाकर गौ माता को कुछ चीनी या शक्कर मीठा रख कर देते हैं, तो आपके चंद्रमा की कुंडली में स्थिति मजबूत बनती है और गौ माता जो है आपको विशेष आशीर्वाद देकर जाती है और आपकी कुंडली में जो है सभी ग्रहों की दशा मजबूत होती है। मंगलवार के दिन गौ माता को एक चुटकी गुड़ का टुकड़ा रखकर और विशेष तौर पर लाल चने की दाल, गुड़ का टुकड़ा चने की दाल रखकर समर्पित की जाती है या मसूर की दाल समर्पित की जाती है तो इससे जो है मंगल ग्रह से संबंधित दोष खत्म होते हैं और रोग संकट भी पूर्ण रूप से मुक्त हो जाते हैं। बुधवार के दिन गौ माता को अगर हरा मूंग जो है खिलाया जाए गुड़ के टुकड़े के साथ तो गुरुजी कहते हैं आपका बुध ग्रह इससे मजबूत होता है, रोग दोष संकट पीड़ा का भी नाश होता है। और गुरुवार के दिन गुड़, चना और हल्दी डालकर गौ माता को रोटी खिलाई जाती है तो वैवाहिक योग बनते हैं, गुरु ग्रह मजबूत होता है। शुक्रवार के दिन विशेष तौर पर गौ माता को गेहूँ खिलाए जाते हैं या जो है अन्य चीज़ जो आपके घर पर विद्यमान हो वह जो है गेहूँ के साथ मिश्रित कर कर खिलाए जाते हैं ना तो पति पत्नी का प्रगाढ़ प्रेम होता है, संतान सुख मिलता है। शनिवार के दिन जौ की रोटी या जौ मिश्रित जो है गौ माता को चारा खिलाया जाता है, तिल का भोग गौ माता को खिलाया जाता है रोटी इत्यादि में, तो शनि राहु से संबंधित परेशानी दूर होती है।
कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि।
तो इस तरह से आपको नियमित रूप से गौ माता के लिए रोटी का प्रबंध विशेष नियम के तहत करना चाहिए।
त्वमेव माता च पिता त्वमेव त्वमेव बन्धुः सखा त्वमेव।
इससे गौ माता हष्ट पुष्ट रहती है और आपके जीवन में भी रोग का इससे नाश होता है। साथ ही गौ माता के निमित्त गौशाला में या घर के दरवाजे पर रोज चारे का प्रबंध करते हैं तो खुशियों के भंडार निश्चित रूप से आपके घर में भरते हैं।
कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि।
साथ ही रोग दोष संकट का नाश होता है, काल कभी उस घर में प्रवेश नहीं करता और पितृ भी इससे तृप्त होते हैं। तो आप सभी इस नियम के साथ गौ माता का विशेष ध्यान रखें। गौ माता के लिए जल और पानी का, पानी और खाने का व्यवस्था करने का प्रयत्न करें अगर भगवान ने आपको समृद्ध बना रखा है। साथ ही गौ माता कह, गुरु जी कहते हैं आप सभी जो है गौ माता के खूर की जो मैं बता रही थी वह मिट्टी लाकर घर पर किसी स्थान पर रख देते हैं, किसी लाल कपड़े में या कागज में या किसी भी वस्तु में, तो घर के पितृदोष वास्तु दोष दूर हो जाते हैं। गौ माता को सहलाने से जैसे जैसे जो गौ माता का रोमे हैं, जो उनकी डेड सेल्स कह सकते हैं आप हिंदी भाषा में, इंग्लिश में, अर्थात उनके रोम छिद्र जैसे जैसे उसे सहलाते हैं वैसे वैसे जो उसके रोम छिद्र होते हैं वह धरती पर गिरते हैं, वैसे वैसे आपके रोग कटते हैं। इतनी महत्वता है गौ माता के हर एक कार्य की। गौ माता के जो उपले होते हैं वह कार्य में आते हैं, गौमूत्र काम में आता है। कुल मिलाकर गौ माता से जुड़ी हुई अमूल्य जानकारियाँ गुरुजी ने पहले ही दे रखी हैं। आज गुरुजी ने यह गौ माता की रोटी की विशेष बात की। साथ ही गुरुजी के पास एक ऐसा पत्र आया जिसमें गुरुजी ने कहा, जिसमें एक महिला ने लिखा हुआ था कि मेरे पति जो है बहुत दिनों से वेंटिलेटर पर थे, बहुत अधिक जीवन में परेशानियां चलने लगी थी किसी न किसी स्वरूप में, परंतु मैंने आंवले के जल का आज उपयोग किया। इस उपाय में मैंने विशेष रूप से जो गुरुजी द्वारा बताया गया कुंदकेश्वर महादेव का स्मरण किया जो नौ बजकर पंद्रह मिनट पर किया जाता है, वह उपाय किया। मेरे पति घर आए, पूर्ण रूप से स्वस्थ हुए।
और जो भी व्यक्ति जीवन में परेशान हो तो गुरुजी ने आज विशेष तौर पर नौ बजकर पंद्रह मिनट आंवले के जल के जो उनका पुराना उपाय था उसे वापस से स्मरण किया। गुरुजी ने बताया, गुरुजी कहते हैं नौ बजकर पंद्रह मिनट एक ऐसी तिथि है जो भले ही आप महादेव के मंदिर में करें या घर के मंदिर में करें, इच्छा आपकी है, परंतु अनंत आपको इससे लाभ मिलेगा। इन दिनों आंवले खूब आ रहे हैं, आपके जीवन में भी भयंकर कोई रोग चल रहा है तो नौ बजकर पंद्रह मिनट पर कुंदकेश्वर महादेव का नाम लेकर आपको एक जल का लोटा ले लेना चाहिए। उसमें आप सभी को एक जो है आंवला डाल लेना चाहिए। आंवला जो है बहुत श्रेष्ठ माना जाता है भोजन के स्वरूप में, अर्थात किसी न किसी स्वरूप में ग्रहण करना और साथ ही हर एक कार्य की सिद्धि के लिए। तो आप सभी को जो व्यक्ति बीमार है उसका स्मरण कर कर कि वह ठीक हो जाए, या स्वयं आप भी जो है बीमारी से पीड़ित हैं तो स्मरण करें कि यह बीमारी ठीक हो जाए और कुंदकेश्वर महादेव का नाम लेकर एक जल का लोटा लें, चाहे तो नौ बजकर पंद्रह मिनट में शिव मंदिर चले जाएं या घर पर ही शिवपिंडी पर करें, परंतु आप सभी को आंवला मिश्रित जल जो है शिवपिंडी पर समर्पित करना चाहिए। इस नियम को आप कम से कम सात दिन कर कर देखिए, रोग मिटेंगे, कष्ट मिटेंगे, पीड़ा का नाश होगा। आंवला नहीं है तो आंवला की पत्ती ले सकते हैं, आंवले का चूर्ण ले सकते हैं, आंवला से संबंधित कोई भी वस्तु लेकर आप सभी इस कार्य को कीजिएगा, लाभ आपको होना ही है। गुरु जी का यह उपाय आप उनकी आवाज़ में भी सुन सकते हैं। आप देखेंगे कि जीवन में बहुत अधिक सुधार हो रहा है और उपाय को आप सत्य पाएंगे। करके देखिएगा, लाभ आपको मिलना ही है। साथ के साथ आप सभी जानते होंगे, आप सभी को यह उपाय एक विशेष तौर पर विश्वास से करना है। कोई भी उपाय करे, जहां विश्वास है वहां मेरे महा। इस तरह से यह जानकारी थी। वीडियो उचित उपयोगी रहती हैं तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। कमेंट्स में जय माता दी लिखना ना भूलें।